Try-angle theory of exercising ये आज का टॉपिक है अपना। लेकिन इससे पहले एक बात मैं आपको ध्यान दिला दूं कि एक्सरसाइजिंग या एक्सरसाइज ये अपने आप में बड़ा सा एक मिथ्या वाला शब्द है। मिथ्या कैसे? क्योंकि हम एक्सरसाइज के पहलू से अछूते नहीं हैं, हम सब जानते हैं इसके फ़ायदे क्या है और ये हमें कितनी लॉन्जिविटी देगा। यानी अगर हम फिट रहते हैं तो हम कोई भी कार्य, आप जैसे कार्य को अंजाम देना है, जितने एजिलिटी के साथ देना है, जितने मेंटल फ्रीनेस के साथ देना है, वो हम बड़े आसानी से करते हैं। मिथ्या इसीलिए होता है कि हम जानते हैं कि ये हम कर सकते हैं, लेकिन हम करते नहीं हैं। Isn't that a beautiful saying in English, if exercising is costly try illness. जी हाँ, uh, समझते हैं इसको हम सरलता से कि अगर आप बीमार पड़ते हैं तो कितना खर्चा आता है। आज अगर बीमारी हिंदुस्तान के सिनारियो में देखे जाए तो बहुत कॉस्टली है। कोई भी बीमारी आपको अगर हॉस्पिटलाइज करती है तो वो पंद्रह, बीस, पच्चीस, एक लाख, दो लाख, तीन लाख, अगर मेजर रहा तो वो पंद्रह बीस लाख तक जाता है। और नॉर्मली हम इसके लिए तैयार नहीं रहते हैं। प्रोएक्टिवली यदि हमने एक्सरसाइज को सीरियसली लिया तो हम बीमारी से तो बचेंगे बचेंगे, बट द सेम टाइम हमारी लॉन्जिविटी इसके साथ जुड़ी है, ये हम समझ नहीं पाते हैं। और हमें जब ये समझ में आता है तब हम थोड़े लेट हो जाते हैं, क्योंकि बॉडी में अगर कुछ ऑलरेडी कुछ चोट पहुंची है लैक ऑफ एक्सरसाइज की वजह से या बगैर एक्सरसाइज की वजह से, हमारे सेडेंटरी लाइफस्टाइल की वजह से, तो वो कभी-कभी ऐसा डेंट पहुंचाती है जो इरिवर्सिबल होता है कि हम वापस से उस नॉर्मल सी में आना चाहते हैं, हम आ नहीं पाते हैं। तो यही आज का हमारा मूल मंत्र है, एक्सरसाइजिंग। पहला पहलू जाके देखते हैं। हम आ, तभी एक्सरसाइज करते हैं जब हम फोर्सफुल कंडीशन की को फेस करते हैं। फोर्सफुल कंडीशंस को फेस करना यानी डॉक्टर के पास जाना, या आपने इंश्योरेंस ले लिया तो आपको ये मालूम पड़ता है कि आपका मेडिकल आया है। आप स्टेक थोड़ा ज़्यादा रखते हैं, पचास लाख के ऊपर में यदि आप इंश्योरेंस लेके जाते हैं तो डेफिनेटली मेडिकल आता है, और मेडिकल में आपको सेवरल टेस्ट देने होते हैं, कई सारे सीरीज़ होते हैं टेस्ट के। फिर वो ट्रेडमिल होता है, ब्लड टेस्ट होता है, आ, बहुत सारे सोनोग्राफी होता है, एक्सरे होता है, बहुत सारे टेस्ट होते हैं। और यहीं अगर कभी आपको मालूम पड़ गया, एक तो ये कि डॉक्टर बताता है कि आपके रिपोर्ट में एक प्रॉब्लम है, दूसरा आप डॉक्टर से ये जानने की कोशिश करते हैं कि इसको अब मैं कैसे कम करूं, तो डॉक्टर हमेशा एक बात कहता है आपसे कि लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन ज़रूरी है। यदि आप ट्रेडमिल में हाफ रहे हैं, ज़्यादा नहीं चल पा रहे हैं, यदि आपके ब्लड रिपोर्ट में कुछ ऐसी अनटूवर्ड थिंग आ गई है, कुछ ऐसा जानने में आया है कि आपको अभी एक्सरसाइज करना पड़ेगा, बॉर्डर लाइन केस है, हार्मोनल प्रॉब्लम है, ऐसे बहुत सारी चीज़ें जो आपको फोर्सफुल कंडीशन में बताई जाती है, ऐसे हालात में आप एक्सरसाइज करते हैं। पहलू नंबर दो, जब हम देखते हैं कि हमारे इर्द गिर्द में, चाहे फिर आप कॉलेज गोवर्स हो, कोचिंग में जाते हो, इंस्टीट्यूशंस में जाते हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, या फिर आप वर्किंग प्लेस में हैं, आप अक्सर देखते हैं कि कोई तो भी आप में से एक है जो बड़ा टोन्ड है, मस्क्यूलर है, आ, बहुत लीन बॉडी है, और आ, उसे देखकर आप प्रेरित होते हैं और आपको भी आप पूछना चाहते हैं उनसे, आप पूछते हैं कि वो क्या करते हैं तो वो बताते हैं। बहुत बार वो सही नहीं बताते हैं और बहुत बार जब वो सही बताते हैं तो आपको जिम ये याद आता है, क्योंकि वो भी जिम हिट करते हैं, आपको भी इच्छा होती है कि आप भी जिम हिट करें और अपने आप को हिट कर लें। तो बड़ा सुनने में आसान लगता है, मगर हम आइडियलाइज करते हैं किसी फिजिकल फ्रीक या फिटनेस जिम गोवर को, तो हम वैसा करना चाहते हैं और ऐसे करने में आप एक्सरसाइज करने की सोचते हैं और जिम में जाते हैं जो आपके घर के आसपास होता है या काम करने के बाद आप जब लौट के आ रहे हो, आप बहुत सारे इसमें विकल्प ढूंढते हैं और उन विकल्पों में से जो आपको समझ में आता है कि ये कॉस्ट इफेक्टिव है, ये घर के पास है, मैं एक घंटे में ये कर सकता हूँ, तो आप करना चालू करते हैं। लेकिन बहुत जल्दी आपकी हार हो जाती है, क्योंकि आपको समझ में आता है कि आपका मनोबल ही नहीं बन पाया, आपका motivation ही नहीं बन पाया एक्सरसाइजिंग के लिए। ये दूसरा कंडीशन है। पहला कंडीशन, जब आप किसी डॉक्टर के पास चले जाए किसी बीमारीवश या फिर आप इंश्योरेंस ले रहे हैं, ऐसे वक्त में फोर्सफुल कंडीशन में आपको एक्सरसाइज करना पड़ रहा है। दूसरा कंडीशन वो जब आप आइडियलाइज कर रहे हैं किसी ऐसे बंदे या बंदी के लिए जो बहुत टोन्ड बॉडी है, लीन बॉडी है, फिगर उनका अच्छा है और आप उनको अपरेंटली देखकर अपीलिंग लगता है और आप जिम हिट करते हैं, जिम जाने की बात करते हैं, वो भी नहीं हो पाता है। तीसरा एक ऐसा कंडीशन है जो आपका एक मेंटल स्टेट है, और वो मेंटल स्टेट क्या है, जब आप अपने बॉडी टाइप को जानते हैं। कई बार हम अपने आप को कंट्रोल करते हैं डाइट से। वेट लॉस का सबसे बड़ा अगर प्रमाण कुछ है तो वो है आपके डाइट में। आपका डाइट बराबर रहा, बैलेंस रहा, तो आप डेफिनेटली अपने बॉडी को चेक पे रखेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट ये होता है कि आप अपने बॉडी टाइप को पहचानें, क्या आपका बॉडी खाने से जल्दी बढ़ता है, नहीं खाने से कितने देर लगती है इसे। तो सब इंडिविजुअल का बॉडी टाइप अलग-अलग रहता है, इसीलिए उनको एक्सरसाइज किसी को फलती है, किसी को नहीं फलती है, किसी को थोड़े में बॉडी शेप में आना उसके लिए आसान हो जाता है, किसी किसी को टाइम लगता है कि वो बहुत ज़्यादा समय देते हैं, उसके बाद में उनका वेट या तो बढ़ता है या फिर लीन होना चालू करता है। तो बॉडी टाइप मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और यहाँ जब मैं बॉडी टाइप डिस्कस कर रहा हूँ तो आपको बता दूँ कि क्लियर क्लियर आप अपने आप पहले तो पहचानिए कि आपका बॉडी टाइप कैसा है, कितने आसानी से ये दुबला होता है और कितने आसानी से ये पुट ऑन होता है। तो वेट बढ़ना और घटना ये सिर्फ आपको मालूम होगा और अकॉर्डिंगली आप उस तरह से एक्सरसाइज चुनें। एक्सरसाइज करने का मतलब जिम जाना बिल्कुल नहीं होता। अभी मॉडर्न ज़माना है तो एक्सरसाइज इंड्योरेंस नाम की चीज़ आ गई है। अभी हम एक्सरसाइज और थ्रेशोल्ड बनाना, स्टेमिना बनाना, ये शब्द, ये शब्दों का इस्तेमाल कम ही करते हैं। अभी एक्सरसाइज इंड्योरेंस आ गया है। इसका मतलब ये है कि हम कल अगर 10 कदम में हाफते हैं तो आज हमारा 11वां कदम बढ़ना चाहिए और धीरे-धीरे इसे बढ़ाना चाहिए। तो एक्सरसाइज इंड्योरेंस एक नया कॉन्सेप्ट है और मेरी जो Tra-angle theory of एक्सर्साइज़ है ये इंड्योरेंस को लेके है।
अपने आप को पहचानिए और इन तीन अलग अलग पैरामीटर को, जो तीन एंगल्स दिए हैं मैंने ये Tra-angle theory में, एक फोर्सफुल कंडीशन में आप एक्सरसाइज करते हैं, दूसरा आप एक्सरसाइज किसी को आइडलाइज करके करते हैं, और तीसरा एक्सरसाइज करते हैं अपनी बॉडी टाइप पहचान कर, वो सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और ये एक डिग्री है, आप फोर्सफुल कंडीशन से बच गए तो आप किसी को आइडलाइज करेंगे, वहाँ अगर आप बच गए तो अपनी बॉडी टाइप को पहचानेंगे। मैं तो ये कहूँ, कहूँगा आपको, अ, सरलता से पहचानें कि आपकी बॉडी टाइप कैसी है, या फिर अकॉर्डिंगली उन एक्सरसाइज को पहचानिए कि जो आप कर सकते हैं। धीरे धीरे थ्रेशोल्ड बनाइए, एक्सरसाइज इंड्योरेंस बढ़ाइए और अपने आप को फिट रखने की कोशिश कीजिए। बाकी सब मिथ्या है। यदि आपको मेरी ये Tra-angle theory of exercise endurance पसंद आई होंगी तो तमाम उन लोगों तक पहुंचाइए जहां वो, अ, अपने आप को पहचानेंगे और एक्सरसाइज का सही माध्यम ढूंढेंगे और वहां से अपने फिटनेस की कहानी शुरू करेंगे। धन्यवाद।